Worksheet 5 में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, find the product by using a suitable identity. हम लोगों को यहाँ पे आइडेंटिटी यूज करके ना प्रोडक्ट निकालना है। तो जो हम लोग आइडेंटिटी यहाँ पे यूज करेंगे वो हमारा क्या होगा, ये हमारा होगा x प्लस ए, ये हमारा ब्रैकेट बंद होगा, फिर होगा x प्लस बी, ठीक है, ये हमारा होगा। इसका हम क्या लिखेंगे, तो इसको हम लिखेंगे x हमारा वेरिएबल है तो एक्स स्क्वायर होगा, प्लस हम लिखेंगे a प्लस बी, ये हमारा क्या है ना कांस्टेंट टर्म है, ये जो a और b है कांस्टेंट है, और इसके साथ हम वेरिएबल से मल्टीप्लाई कर देंगे, और फिर लास्ट में हम लोग लिखेंगे a मल्टीप्लाइड बाय b। तो ये हमारा है आइडेंटिटी और इसी का हम यूज यहाँ पे करने वाले हैं। तो अभी देखिए कितना ईजिली हमारा ये आंसर आ जाएगा। पहले तो हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर लिखने वाले हैं, फिर हम प्लस करेंगे। ये देखिए ए और बी, ए और बी के पोजीशन पे क्या आपको दिख रहा है यहाँ पे फाइव और फोर, तो हम क्या लिखने वाले हैं, फाइव प्लस फोर लिखने वाले हैं, और इसको ब्रैकेट से क्लोज करेंगे और यहाँ पे वेरिएबल एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे और हम प्लस करेंगे। ये हमारा होगा फिर जो हमारा फाइव और फोर है यानी ए और बी के पोजीशन पे जो है इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे फाइव मल्टीप्लाइड बाई। तो अगला स्टेप में हमारा आंसर आ जाता है। ये हमारा यहाँ पे क्या होगा ना, एक्स स्क्वायर प्लस ये फाइव प्लस फोर करेंगे तो नाइन, और यहाँ पे एक्स से मल्टीप्लाई किए तो नाइन एक्स, और ये हमारा हो गया five into four that is twenty. तो कितना सिंपल वे में हमारा आंसर आ जाता है इस आइडेंटिटी का यूज करके। चलिए और भी क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा ना, पहले ए स्क्वायर होगा, फिर हम प्लस लेंगे और ये हमारा होगा थ्री प्लस सिक्स, चूँकि ए के ये हमारा एक्स के पोजीशन पे यहाँ पे ए है, ठीक है, ये आप देख लीजिए। और जो हमारा ए और बी था, ए और बी है, इसके पोजीशन पे क्या है, थ्री और सिक्स है, तो हम यहाँ पे थ्री प्लस सिक्स करके हमारा जो एक्स के पोजीशन पे था ए, ए से हम मल्टीप्लाई कर लेंगे और यहाँ पे a into b that is three into six करने वाले हैं। अब देखिए हमारा आंसर अगले स्टेप में आएगा। यहाँ पे ए स्क्वायर, ये थ्री और सिक्स को ऐड किए तो नाइन ए आ जाएगा और ये थ्री सिक्स ज़ा एटीन, हमारा आंसर आ गया। यहाँ पे देखिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे एक्स स्क्वायर लिखने वाले हैं, फिर हम यहाँ पे प्लस लेंगे और अंडर ब्रैकेट हमारा ए और बी की जगह पे क्या है, तो ए के जगह पे माइनस नाइन है तो आपको यहाँ पे माइनस नाइन लिखना है, और बी के जगह पे क्या है प्लस सेवन, तो आपको प्लस सेवन लिखना है, और यहाँ पे एक्स से मल्टीप्लाई कर देना है और प्लस करना है ए इंटू बी करना है, तो ए के पोजीशन पे आपका माइनस नाइन है तो इसको आप ब्रैकेट में रख लीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए आप सेवन से, ठीक है। तो अभी आपको क्या मिलेगा, यहाँ से तो आपको एक्स स्क्वायर मिलने वाला है। ये देखिए माइनस नाइन प्लस सेवन आपको माइनस टू देगा, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे माइनस टू और एक्स से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। ये देखिए आपका यहाँ पे क्या हो रहा है ना, आ, सेवन और नाइन को मल्टीप्लाई किए तो सिक्सटी थ्री, एक माइनस में है तो माइनस में आपको सिक्सटी थ्री मिलने वाला है, ठीक है। तो ये आपको माइनस सिक्सटी थ्री मिल गया।
अगले स्टेप में आप यहाँ पे साइन को मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस और प्लस मल्टीप्लाई होकर यहाँ पे माइनस पे आपको टू एक्स मिल जाएगा और यहाँ पे भी माइनस आपको मिल जाएगा सिक्सटी थ्री। तो ये हम लोगों का आ जाता है क्या, फाइनल आंसर। ओके, बिल्कुल सिंपल है, आप देख सकते हैं। चलिए हम सेम आइडेंटिटी यहाँ पे यूज करने वाले हैं। ये हमारा होगा एक्स स्क्वायर प्लस करेंगे, आ, एक्स के पोजीशन पे, आ, ए के पोजीशन पे एट है तो आप एट लिखिए और यहाँ पे प्लस आपको करना है। ये देखिए आपको क्या करना है, प्लस करना है, प्लस बी करना है। तो बी आपका यहाँ पे माइनस में है तो प्लस माइनस यहाँ पे माइनस हो जाएगा आपका। तो ये क्या हो गया ना, माइनस फाइव हो गया और यहाँ पे एक्स रहेगा और प्लस करेंगे ए का वैल्यू एट और बी का वैल्यू क्या है, माइनस फाइव। तो आप माइनस फाइव को आप ब्रैकेट में रख लीजिए। और चलिए यहाँ पे हमारा हो जाता है एक्स स्क्वायर, ये क्या हो गया है, five minus eight minus five हमारा थ्री हो जाता है तो प्लस में थ्री आएगा तो थ्री एक्स यहाँ पे आ जाएगा और ये हमारा माइनस और प्लस मल्टीप्लाई होकर माइनस हो जाएगा तो ये हमारा हो जाता है माइनस फोर्टी और इस तरह से हम आंसर ले आते हैं। चलिए यहाँ पे हम देखते हैं क्या होगा हमारा। तो ये तो पहले हमारा जेड का स्क्वायर होगा, फिर हम प्लस करने वाले हैं ए का वैल्यू क्या है हमारे पास, तो ए का वैल्यू यहाँ पे माइनस थ्री है तो आप माइनस थ्री रख दीजिए और बी के जगह पे क्या है ना, माइनस वन है तो आप प्लस करके माइनस वन कर लीजिए। ओके, ये ब्रैकेट से बंद कीजिए, आप यहाँ पे जेड नोट कर लीजिए और आपको क्या करना है, दोनों को मल्टीप्लाई भी करना है। तो प्लस में यहाँ पे स्पेस नहीं बच रहा है तो मैं नीचे लिख देता हूँ, प्लस में हमारा हो जाएगा माइनस थ्री और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से, राइट, समझ गए। चलिए अभी हमारा क्या होता है, ये हमारा जेड स्क्वायर हो जाएगा और ये देखिए माइनस वन, ये यहाँ पे प्लस है ना तो मल्टीप्लाई होके माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाता है हमारा माइनस थ्री और माइनस वन हो जाता है, राइट। ये आप देख लीजिए, ये हमारा ब्रैकेट अभी बंद रहेगा और यहाँ पे जेड और ये हमारा प्लस रहेगा। इधर देखिए माइनस वन और माइनस थ्री मल्टीप्लाई के प्लस थ्री हो जाएगा तो हम यहाँ पे प्लस थ्री डायरेक्ट पुट कर देते हैं। अगले स्टेप में हमारा आंसर हो जाएगा, ये देखिए जेड स्क्वायर माइनस थ्री और माइनस वन ऐड होके माइनस फोर हो गया, माइनस फोर यहाँ प्लस है तो माइनस ही आएगा, तो माइनस फोर जेड हमारा हो गया और ये लास्ट में हमारा थ्री प्लस में रहेगा, आंसर हमारा बन जाता है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स सेम हमारा यहाँ पे हो जाएगा। ये हमारा x के पोजीशन पे क्या है, p, तो हम पी स्क्वायर करने वाले हैं और प्लस लेंगे a और b के जगह पे देखिए आपका क्या है, माइनस फाइव और माइनस फोर है, तो आपको यहाँ पे एक ब्रैकेट ले लेना है और ये लिखेंगे आप माइनस फाइव, फिर आप प्लस करेंगे माइनस फोर इसमें ब्रैकेट लेकर के, ओके। और ये ब्रैकेट क्लोज कीजिए, यहाँ पे x के पोजीशन पे p है, आप p रख लीजिए और प्लस कीजिए आपका a के पोजीशन पे माइनस फाइव है, माइनस फाइव और इसको आप मल्टीप्लाई कीजिए b का पोजीशन पे क्या है, b का पोजीशन पे है माइनस फोर, इसको आप मल्टीप्लाई कर दिए, ये देखिए पी स्क्वायर आपका यहाँ पे हो जाता है और ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे ये माइनस है और ये प्लस है, मल्टीप्लाई होकर के आपको माइनस देगा। तो यहाँ पे होता है हमारे पास माइनस फाइव और ये हो जाता है माइनस फोर। हम ब्रैकेट से क्लोज कर लेते हैं और पी हमारा यहाँ पे रह जाएगा। यहाँ पे हमारा प्लस है, हम प्लस लेते हैं। ये हमारे पास माइनस फाइव और माइनस फोर, हमारा मल्टीप्लाई को क्या होगा, देखिए हमारे पास माइनस फाइव और ये माइनस फोर मल्टीप्लाई होके क्या होगा, तो फोर और फोर मल्टीप्लाई होके ट्वेंटी हो गया। ये माइनस और ये माइनस आपस में मल्टीप्लाई होके प्लस हो जाएगा, तो प्लस ट्वेंटी आपको मिल रहा है। और यहाँ पे प्लस है तो प्लस और प्लस मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर से प्लस होगा, यानी कि यहाँ पे प्लस ट्वेंटी हम लोग को मिलने वाला है। अगले स्टेप पे देखिए ये हमारा पी स्क्वायर और यहाँ पे देखिए माइनस फाइव और माइनस फोर है, तो जब भी टू नंबर्स हो और दोनों का साइन सेम होता है तो हम लोग क्या करते हैं, दोनों को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमको माइनस नाइन मिलेगा। ऐड करने के बाद सेम साइन रखना है, दोनों का साइन जब माइनस है तो हमारा माइनस साइन आएगा। अगर दोनों का साइन प्लस हो, जैसे प्लस फाइव और प्लस फोर, तो यहाँ पे प्लस प्लस सेम साइन है तो आप ऐड करके सेम साइन भी रखिएगा। ओके, तो minus plus five plus four add होके प्लस नाइन आ गया। उसी तरह से minus five minus nine add होकर के माइनस नाइन आ जाएगा। यहाँ पे हमको मिल जाता है माइनस नाइन और ये हमारा p रहेगा मल्टीप्लाई में, और ये प्लस है तो आप यहाँ पे प्लस रख दीजिए और ब्रैकेट से आप इसको क्लोज कर लीजिए। अगले स्टेप में हम लोग यहाँ पे माइनस और प्लस को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो माइनस और प्लस मल्टीप्लाई होकर हमको फिर से माइनस मिल जाएगा। तो ये पी स्क्वायर और यहाँ पे माइनस में नाइन पी और प्लस में हमारा ट्वेंटी, हमारा क्या हो गया ना, फाइनल आंसर हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है, देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे ना, वाई स्क्वायर करने वाले हैं, प्लस लिखेंगे, एक हमारा यहाँ पे माइनस वन है, फिर हमारे पास प्लस टू है, ठीक है, दोनों को नोट किए और ये वाई रहेगा और हम प्लस में लिखेंगे minus one multiplied by two. ये हमारा ए और बी के पोजीशन पे जो था उसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया लास्ट में। देखिए ये हमारा हो जाता है वाई स्क्वायर, यहाँ से डिफरेंट साइन है तो डिफरेंट साइन के केस में हमारा क्या होगा ना, माइनस कर लेते हैं हम लोग, माइनस और ये प्लस है, तो जब डिफरेंट साइन होता है तो आपको डिफरेंस लेना है, तो डिफरेंस कितना आ रहा है वन, बड़ा नंबर कौन सा है, बड़ा नंबर है टू और उसका साइन क्या है प्लस, तो आपका प्लस वन आ जाएगा। ओके, तो प्लस वन आ गया, तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे प्लस वन वाई, और ये देखिए माइनस और माइनस वन और प्लस टू मल्टीप्लाई का क्या आएगा आपको माइनस टू आएगा, और यहाँ पे आपका प्लस है तो प्लस और माइनस फिर से मल्टीप्लाई होकर आपको माइनस टू दे देगा और ये हमारा हो जाता है आंसर। देखिए नेक्स्ट हमारे पास एट नंबर ए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा जेड स्क्वायर और हम प्लस में लिखेंगे यहाँ पे प्लस थ्री हमारे पास है और ये प्लस में हमारा क्या है ना माइनस ये हम सेवन करेंगे, ठीक है। और चलिए यहाँ पे ब्रैकेट बंद कर लेता हूँ, फिर ये जेड हो गया और यहाँ पे हम लिखेंगे plus three multiplied by minus seven, right. अब देखिए ये हमारा होता है जेड स्क्वायर, यहाँ से हमारा क्या आ जाता है, ये आ गया प्लस माइनस मल्टीप्लाई के माइनस, तो ये थ्री माइनस सेवन और ये जेड, और यहाँ पे आप मल्टीप्लाई कर लीजिए सेवन थ्री हज़ार ट्वेंटी वन हमारा माइनस में हो जाता है। नेक्स्ट स्टेप में हम ले लेंगे ये जेड स्क्वायर, यहाँ पे हमारा हो जाता है प्लस और ये माइनस में फोर, चूँकि डिफरेंट साइन है, ये प्लस में ये माइनस में है, तो माइनस फोर ये जेड हो जाएगा और ये ट्वेंटी वन। नेक्स्ट स्टेप में हमारा फाइनल आंसर जेड स्क्वायर, ये माइनस प्लस मल्टीप्लाई होकर माइनस फोर जेड और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी वन, ये हमारा आंसर बन गया। नेक्स्ट हमारे पास नाइन नंबर आता है, यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे पहले पी स्क्वायर, फिर प्लस देंगे ए के पोजीशन पे हमारा क्या है ना एट, तो हम यहाँ पे एट लिखते हैं प्लस में, और ये हमारा प्लस करना है बी का पोजीशन, तो यहाँ पे माइनस थ्री है तो प्लस माइनस हमारा माइनस हो जाएगा, तो माइनस थ्री हम डायरेक्ट पुट कर लेते हैं और यहाँ पे पी रहेगा और मल्टीप्लाई करेंगे eight multiplied by minus three. Okay, आगे देखिए यहाँ पे हमारा आ जाता है p square, eight minus three हमारा मिल जाता है फाइव, तो ये हमारा हो गया फाइव पी और ये माइनस और ये प्लस मल्टीप्लाई के माइनस एट थ्री जा ट्वेंटी फोर हमारा बन गया क्या आंसर। सेम हमारा यहाँ पे हो जाएगा जेड स्क्वायर करने वाले हैं और प्लस हम यहाँ पे लिखेंगे प्लस सिक्स और प्लस में हम यहाँ पे लिख सकते हैं माइनस फाइव, ठीक है, और ये ब्रैकेट को हम क्लोज कर लें और यहाँ पे जेड, फिर देखिए हमारा ये हो जाता है सिक्स और इसको मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फाइव से। नेक्स्ट देखिए ये हमारा हो गया जेड स्क्वायर और यहाँ पे हमारा हो जाता है माइनस फाइव और प्लस सिक्स है, तो हमारा यहाँ पे वन आ जाएगा प्लस में, तो वन जेड हम लिखेंगे और ये हो गया हमारे पास थर्टी। तो वन जेड को आपको लिखने की आवश्यकता नहीं, आप सिंपली जेड लिखेंगे, तो Z square plus Z minus thirty हमारा क्या हो गया ना फाइनल आंसर। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं, हमारे पास क्या होता है ना, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और ये देखिए हमारे पास माइनस नाइन और माइनस सिक्स है, तो हम प्लस में यहाँ पे लिखेंगे माइनस सिक्स और माइनस नाइन लिखेंगे, डायरेक्ट लिख रहे हैं ओके। और ये हमारा एक्स यहाँ पे रहेगा और हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस सिक्स और माइनस नाइन को, ठीक है। ये देखिए हमारा यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस नाइन और माइनस सिक्स हमारा क्या हो गया माइनस फिफ्टीन, तो हम डायरेक्ट यहाँ पे माइनस फिफ्टीन रखने वाले हैं। और हम यहाँ पे ये देखिए माइनस माइनस प्लस हो रहा है, तो नाइन सिक्स क्या हो गया ना फिफ्टी फोर, ये हो गया हमारा फाइनल आंसर, राइट। नेक्स्ट हमारे पास होगा एक्स स्क्वायर और प्लस करने वाले हैं यहाँ पे प्लस माइनस में टेन और प्लस में नाइन हो जाएगा और ये एक्स रहेगा, हम फिर मल्टीप्लाई कर लेते हैं माइनस टेन और यहाँ पे प्लस नाइन को, तो देखिए ये हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ से माइनस प्लस हमको माइनस माइनस टेन और प्लस नाइन माइनस वन मिलने वाला है, तो माइनस वन एक्स लिखेंगे और ये हो जाएगा माइनस में हमारा नाइन्टी, तो माइनस वन वन लिखने की आवश्यकता नहीं है, आप सीधा लिखिए x square minus x minus ninety हम लोगों का आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास ये हो जाता है वाई स्क्वायर और ये हमारा क्या हो जाएगा, आ, प्लस में हम लिखेंगे माइनस फोर प्लस फोर और ये वाई, और फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे माइनस फोर और प्लस फोर को, तो ये हमारा वाई स्क्वायर हो गया और माइनस फोर प्लस फोर हमारा जीरो होता है, तो जीरो वाई और ये हमारा हो गया माइनस में सिक्सटीन। आप ध्यान दीजिए जीरो वाई मतलब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो मिल जाएगा, तो हमारा हो जाता है वाई स्क्वायर माइनस में हमारा क्या हो गया ना सिक्सटीन, ठीक है। इस तरह से आप बना लीजिए, या तो फिर इसका हम एक और आइडेंटिटी हमारे पास है, उस तरह के उस आइडेंटिटी का भी हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। वो क्या है सो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए हमारे पास आइडेंटिटी हुआ करता है A plus B into A minus B equal to A square minus B square. इसको हम ऐसे भी लिखते हैं x plus y into x minus y is equal to x square minus y square, ऐसा भी हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसी आइडेंटिटी का यूज कर लें तो देखिए हमारे पास है ये y माइनस फोर और ये हमारे पास है y प्लस फोर, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं वाई स्क्वायर माइनस में b के जगह पे क्या है फोर, इसका हम स्क्वायर कर लें तो ये हमारा क्या हो गया वाई स्क्वायर माइनस सिक्सटीन। तो इस तरह से भी हमारा आंसर आ जाता है और इस तरह से भी हमारा आंसर आ जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं एक्स स्क्वायर और ये हमारा हो जाएगा प्लस, हम बड़ा ब्रैकेट ले लेते हैं, ये हमारा हो गया माइनस फोर, प्लस में हम लिखेंगे माइनस फोर्टीन, ब्रैकेट क्लोज कर लेते हैं और यहाँ पे एक्स लिखेंगे और फिर हम प्लस लेंगे, ये हमारे पास है माइनस फोर और multiplied by minus fourteen, right. आगे देखिए ये हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ पे प्लस ये माइनस फोर्टीन और ये प्लस हमारा मल्टीप्लाई का माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस फोर और ये माइनस फोर्टीन हमारा आ जाएगा। यहाँ पे हम एक्स लिखेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई को क्या होगा आ, फोर, ये हमारा हो गया फिफ्टी सिक्स, ठीक है, प्लस में होगा, माइनस और माइनस मल्टीप्लाई का प्लस हो जाएगा। और अगले स्टेप में देखिए माइनस फोर और माइनस फोर्टीन हमारा होगा माइनस एटीन, तो हम यहाँ पे डायरेक्ट लिख सकते हैं x square minus eighteen x plus fifty six हमारा फाइनल आंसर, राइट। तो लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ये हमारे पास क्या हो जाएगा ना एक्स स्क्वायर और हम यहाँ प्लस लिखेंगे माइनस एट और ये हम माइनस टू लिखेंगे और एक्स लिखेंगे और प्लस लिख करके हम यहाँ पे माइनस एट मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू से, तो ये हमारा हो जाता है एक्स स्क्वायर, यहाँ पे हो जाएगा माइनस टू और minus eight minus ten x और ये हो जाएगा प्लस में हमारा क्या सिक्सटीन आंसर हमारा बन जाता है। ओके।